News 4 Earn में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपसे डिस्कस करूंगा एक वेब सीरीज के बारे में जो दोस्तों SCAM 1992 पर बेस्ड है। क्योंकि जैसा कि हम जानते हैं 1992 स्कैम पूरी तरीके से रिलेटेड है harshad mehta से। तो दोस्तों यहाँ पर आपको इस वेब सीरीज में पूरी तरीके से जानने के लिए मिलेगा कि स्टेप बाय स्टेप यहाँ पर किस तरीके से ये स्कैम हुआ, साथ ही harshad mehta की लाइफ किस तरीके से आगे बढ़ी, उसने किस तरीके से Stock Market में कदम रखा। यहाँ आपको हर एक चीज़ के बारे में बारीकी से जानने का मौका मिलेगा। क्योंकि हम जैसा जानते हैं आज से कुछ समय पहले एक घफला मूवी आई थी। हालांकि देखिए मूवी की अपनी एक लिमिटेशन है कि उसकी एक समय सीमा होती है, तो वहां पर हर एक चीज़ को दिखा पाना इतना मुमकिन नहीं है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर वेब सीरीज में आप पूरी तरीके से हर चीज़ को बारीकी से देख सकते हो और समझ सकते हो। क्योंकि एक स्टॉक मार्केट लर्नर होने के नाते आप डेफिनेटली हर चीज़ को सही तरीके से जानना चाहते हो, इसलिए यहाँ पर ये जो वेब सीरीज है ये बेहद अच्छी है और आपको इसको ज़रूर देखना चाहिए। क्योंकि अगर हम यहाँ बात करते हैं तो इस वेब सीरीज में आपको एक से एक अच्छे कलाकार देखने के लिए मिलेंगे। क्योंकि यहाँ पर सारे के सारे वो चेहरे हैं जिनको आपने कभी ना कभी देखा है, सबकी एक्टिंग इतनी अमेजिंग है कि आपको पूरी वेब सीरीज से जोड़कर रखती है। क्योंकि यहाँ पर ये वेब सीरीज है तो आप मान के चलिए कि आपको यहाँ पर एक अच्छा खासा टाइम जरूर देना पड़ेगा, लेकिन डेफिनेटली आप यहाँ पर बहुत सारी चीजें लर्न करेंगे अगर आप Stock Market से बेहद प्यार करते हैं। तो यहाँ मैं आपको बताना चाहूंगा कि देखिए दोस्तों यहाँ पर जो लीड रोल में है जो कि pratik gandhi हैं, जिन्होंने harshad mehta का रोल किया है, उनकी एक्टिंग अमेजिंग है, उन्होंने बेहद बेहतरीन काम किया है। डेफिनेटली आपको ऐसा ही लगेगा कि यहाँ पर जिस तरीके की उनकी नेचुरल एक्टिंग है उससे आप जरूर जुड़ जाएंगे। साथ ही यहाँ पर देखिए जो अगला कैरेक्टर है जो कि देखिए अपने आप में बेहद इंपॉर्टेंस रखता है, जिसने इस स्कैम को एक्सपोज किया था यहां पर, तो जिनकी मैं बात कर रहा हूं वो है सुचिता दलाल। उनका कैरेक्टर जो है उन्होंने प्ले किया है श्रेया धनवंतरी ने। तो जैसा कि आप जानते हैं कि यही दो रोल जो है वो काफी ज्यादा मेन है दोस्तों, क्योंकि harshad mehta उनको देखिए दोस्तों हर कोई जानता है, हर कोई इस चीज को जानना चाहता है कि किस तरीके से दोस्तों उन्होंने यहां पर इतना पैसा बनाया। तो वही सारी चीजें देखिए दोस्तों यहां पर वेब सीरीज में आपको स्टेप बाय स्टेप जानने के लिए मिलेंगी। तो दोस्तों यहां पर इस वीडियो में मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि एक Stock Market के लर्नर के मुताबिक आपके लिए यहां पर क्या-क्या चीजें हैं जो आपको इस वेब सीरीज के अंदर देखने के लिए मिलेंगी, जानने के लिए मिलेंगी। और अगर आप एक बिल्कुल बिगनर हैं और आप जानना चाहते हैं Stock Market में क्या कुछ चीजें होती हैं, किस तरीके से स्कैम होते हैं, किस तरीके के फ्रॉड होते हैं, किस तरीके के टर्म्स हैं, तो वो सारी चीजें आपको यहाँ जानने के लिए मिलेंगी। इसलिए आपको यहाँ पर इस वेब सीरीज को जरूर देखना चाहिए। तो दोस्तों आगे चलते हैं और चीजों को थोड़ा सा जानने की कोशिश करेंगे। तो जैसा कि मैंने आपको बताया scam 1992 The Harshad Mehta story. इसमें दोस्तों पूरी तरीके से 10 एपिसोड हैं और दसों एपिसोड को आपको देखना चाहिए। हर एक एपिसोड का अपना एक टाइटल है, यानी कि अपनी एक पूरी कहानी है, तो आपको बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा। क्योंकि SonyLIV ने काफ़ी बेहतरीन वेब सीरीज बनाई है दोस्तों, क्योंकि इसके जो डायरेक्टर हैं hansal mehta, डेफिनेटली उनका काम दोस्तों बेहद शानदार होता है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये वेब सीरीज उनमें से ही एक है और डेफिनेटली ये भी देखिए हिस्ट्री में शुमार हो चुकी है। तो वहीं चलेंगे दोस्तों और थोड़ा और समझने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पर क्या टर्म्स हैं, किस तरीके से हर एपिसोड में आपको क्या कुछ चीज़ें जानने के लिए मिलेंगी, तो वही सारी चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर इनसाइडर ट्रेडिंग, यानी कि पहले कुछ एपिसोड में आपको इनसाइडर ट्रेडिंग जानने के लिए मिलेगी। तो दोस्तों जैसा कि आप जानते होंगे और हो सकता है आप नहीं भी जानते हो, तो इनसाइडर ट्रेडिंग मतलब दोस्तों कुछ कंपनियों की कुछ ऐसी न्यूज़ जो उनके Stock के प्राइस को अफेक्ट करती है। तो दोस्तों यहां पर अगर आपके पास किसी भी कंपनी की इनसाइड न्यूज़ है, आपको पता हो कि वो कंपनी किससे डील करने वाली है या कंपनी किस तरीके के यहां पर जूझ रही है चीज़ों से, अगर वो चीज़ आपको पहले ही पता चल जाए दोस्तों, तो यहां पर आप एक अच्छा पैसा बना सकते हैं Stock Market में कंपनी की अंदर की न्यूज़ जानकर। तो दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं कि पहले कुछ एपिसोड में आप देखेंगे कि harshad mehta इनसाइडर ट्रेडिंग के थ्रू एक बहुत अच्छा पैसा बनाता है। ऐसा नहीं है कि harshad mehta वो पहला आदमी था जो इनसाइडर ट्रेडिंग के तहत पैसा कमा रहा था। देखिए मार्केट में बहुत सारे लोग थे जो इस तरीके से पैसा बना रहे थे, बस उनमें से एक harshad mehta भी था जिसने काफी अच्छा पैसा बनाया है। कुछ एक एपिसोड में आप जब आगे बढ़ेंगे तो आपको जानने के लिए मिलेगा कि harshad mehta एक ऑपरेटर की तरह काम करने लगता है, यानी कि वो Stock को मैनिपुलेट करने लगता है। तो दोस्तों मैं आपको एक चीज बताना चाहूंगा, चाहे इनसाइडर ट्रेडिंग हो चाहे एक ऑपरेटर की तरीके से काम करना हो, दोस्तों ये सारी चीजें इलीगल होती हैं, बहरहाल फिर भी ये मार्केट के अंदर एग्जिस्ट करती हैं। तो ऑपरेटर बनके वो जब काम करता है दोस्तों, तो हम वहां पर देखते हैं कि वो Stock के प्राइस को, स्पेशली पेनी स्टॉक्स के प्राइस को मैनिपुलेट करने लगता है, जो कि देखिएगा काफी छोटे फंड्स के साथ वो करता है। और उसके लिए देखिए दोस्तों वो रूमर्स फैलाता है, फेक न्यूज बनाता है। तो ये सारी चीजें हमको जानने के लिए मिलती हैं पहले कुछ एपिसोड्स में। लेकिन दोस्तों उसके बाद यही चीज देखिए उसके खिलाफ भी होती है और डेफिनेटली आगे जब मार्केट में गिरावट आती है तो हम देखते हैं कि उसको काफी अच्छा नुकसान होता है। और उसके बाद फिर वो और उसका भाई यहां पर देखिए एक इन्वेस्टमेंट कंसल्टेंसी फर्म खोल लेते हैं जो लोगों को टिप्स दिया करते थे। तो डेफिनेटली वहां पर आपको काफी कुछ चीजें जानने के लिए मिलेंगी। एक एंटरप्रेन्योर के तहत भी आपको यहां पर चीजें जानने के लिए मिलेंगी अगर आप Stock Market में एक एंटरप्रेन्योर बनना चाहते हैं। तो दोस्तों इसी तरीके से कहानी आगे बढ़ती है। हम देखते हैं कि वो एक कंसल्टेंसी खोलते हैं और उस पर काम करना शुरू करते हैं। आगे चल के हम कुछ एपिसोड्स में देखते हैं कि बुल्स वर्सेस बेयर्स होता है, यानी कि यहां पर देखिए harshad mehta एक बुल की तरीके से काम करता है। कुछ मार्केट में जो बेयर्स हैं वो देखिएगा मार्केट को नीचे लाना चाहते हैं, लेकिन जैसा हम जानते हैं कि harshad mehta हमेशा से कोशिश करते थे कि मार्केट को ऊपर ही रखा जाए। तो वहां पर देखिए हम उनके बीच में एक फाइट देखते हैं।
उसी तरीके से आगे चल के हम कुछ एपिसोड्स में जानते हैं कि यहाँ पर harshad mehta के ऊपर चूंकि वो एक ब्रोकर था, उसके ऊपर कुछ रूमर्स बनाई जाती हैं, लेकिन वो किस तरीके से उनसे आउटकम करता है, तो दोस्तों वो सारी चीज़ें आपको कुछ एपिसोड में जानने के लिए मिलेंगी। उसके बाद देखिए दोस्तों हम यहाँ पर इंस्टीट्यूशंस को भी देखेंगे, स्पेशली सबसे बड़े इंस्टीट्यूशंस एलआईसी और यूटीआई, कि वो किस तरीके से अपने फंड्स को स्टॉक्स में इन्वेस्ट करते हैं और किस तरीके से वहां पर वे Stock काफी अच्छा परफॉर्म करते हैं। तो उनके साथ ब्रोकर्स किस तरीके से डील करते हैं, ब्रोकर्स किस तरीके से इंस्टीट्यूशंस के पैसे का इस्तेमाल करके अपने लिए स्टॉक्स के जो प्राइस होते हैं उनको मैनिपुलेट करते हैं। लेकिन आगे चल के दोस्तों जो मेन कहानी है वो है मनी मार्केट की। तो दोस्तों जैसा कि हम जानते हैं शेयर मार्केट से कहीं ज्यादा बड़ा है मनी मार्केट, क्योंकि मनी मार्केट में गवर्नमेंट की सिक्योरिटीज जो हैं उनके साथ डील किया जाता है, जो बेसिकली गवर्नमेंट के बॉन्ड्स हैं, पीएसयू बॉन्ड्स हैं, तो दोस्तों उनके जरिए यहां पर काम होता है। और वहां पर किस तरीके से स्कैम किया गया ये जानना आपके लिए बेहद ज्यादा जरूरी है, क्योंकि आपने डेफिनेटली ये चीज तो सुनी होगी हर किसी से कि यहां पर ब्रोकर्स जो हैं वो देखिएगा Stock के प्राइस को मैनिपुलेट करते हैं। देखिए दोस्तों जब तक बात होती है छोटे स्टॉक्स की, पेनी स्टॉक्स की, तो चीजें समझ में आती हैं, लेकिन दोस्तों जब बड़े स्टॉक्स को यहां पर मैनिपुलेट किया जाता है तो यहां पर काफी ज्यादा परेशानी लोगों को जानने के लिए मिलती है, क्योंकि लोग सिर्फ अधिकांश फंडामेंटल्स नहीं जानते कंपनियों के, वो बस कंपनी के नाम से उसको पहचानते हैं, उन्हें लगता है कि कंपनी भाग रही है क्योंकि वो अच्छी है। तो दोस्तों वही चीजें हमको आगे जानने के लिए मिलती हैं। तो मनी मार्केट में किस तरीके से काम करता था ये सब चीजें आपको जानने के लिए मिलेंगी। harshad mehta ने किस तरीके से एंट्री करी मनी मार्केट में, क्योंकि दोस्तों किसी भी जगह में अगर आप देखेंगे तो कहीं पर भी कोई नया आदमी अगर एंटर करता है तो डेफिनेटली उसके लिए इतनी आसान एंट्री नहीं होती। तो वैसे ही harshad mehta के लिए भी कोई खास आसान एंट्री नहीं थी, तो उसने किस जगह किस तरीके से अपने लिए जगह बनाई मनी मार्केट में, ये सारी चीजें आप जान पाएंगे। वहीं आगे चल के देखते हैं कि किस तरीके से ये स्कैम किया गया। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा कि मनी मार्केट में चूंकि मैंने आपको बताया कि गवर्नमेंट की सिक्योरिटीज होती हैं उनके साथ डील किया जाता है, तो वो दोस्तों कैसे होता है। तो यहां पर आप छोटा-छोटा ये चीजें समझिए कि किस तरीके के लूप होल का यहां पर फायदा उठाया गया है। देखिए जो जर्नल तरीका है काम करने का, वहां पर देखिए फॉर एग्जांपल अगर कोई देखिए थाउजेंड यूनिट बाय करता है तो यहां पर देखिएगा तो हम सीधे तौर पर समझ सकते हैं कि उसको देखिएगा जो बायर है उसको देखिएगा यहां पर एक एसजीएल नोट दिया जाता है सेलर की तरफ से। तो देखिए ये जो एसजीएल है बेसिकली इसको सब्सिडरी जर्नल लेजर बोलते हैं, यानी कि बेसिकली एक एंट्री होती है बायर और सेलर की कि देखिए किसने बेचा है, किसने खरीदा है और कितनी अमाउंट पे बेचा है, वो सारी चीजें देखिएगा उसके अंदर रजिस्टर्ड होती हैं। तो ये जो नोट होता है देखिए दोस्तों बेसिकली ये देखिए आरबीआई का एक पब्लिक डेप्ट ऑफिस होता है, उसमें देखिए जमा कराना होता है। लेकिन दोस्तों इससे होता क्या है, ये देखिएगा एसजीएल जो प्रोसेस है ये अपने आप में ट्रांजैक्शन को काफी स्लो कर देता है, जो कि देखिएगा यहीं पर फायदा उठाया गया हमारे ब्रोकर्स के द्वारा और उन्होंने स्टॉक्स को यहीं इसी तरीके से मैनिपुलेट किया। यानी कि कहने का मतलब क्या है, देखिए दोस्तों एसजीएल अपने आप में काफी बड़ी सिरदर्दी थी अगर दो लोग आपस में यहाँ पर ट्रांजैक्शन करना चाहते थे तो वो काफ़ी मुश्किल हो जाता था। तो यहाँ पर क्या परेशानियाँ थी उन सब चीज़ों को ज़रा थोड़ा लंबा करके समझेंगे, यानी कि थोड़ा एक्सप्लेनेशन ज़रूर आपको चाहिए, अदरवाइज आप यहाँ थोड़े कंफ्यूज हो सकते हैं। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि दोस्तों यहाँ पर जो एसजीएल है, जैसा कि मैंने आपको बताया है कि ये ट्रांजैक्शन को स्लो कर देता है, लेकिन दोस्तों यहाँ पर एक दूसरा तरीका निकाल लिया, वो था देखिए दोस्तों बैंक रिसिप्ट का। तो देखिए ये जो बैंक रिसिप्ट थी यानी कि बीआर, तो देखिए बीआर के जरिए यहाँ पर बहुत ज़्यादा आसानी हो गई और जो ये ट्रांजैक्शन थी जो काफ़ी स्लो थी वो बहुत आसानी से होने लगी बैंक रिसिप्ट के द्वारा। तो यहाँ पे आगे चल के थोड़ा समझते हैं कि बैंक रिसिप्ट में किस तरीके से काम करते थे और बेसिकली यहाँ पर देखिए दोस्तों जो ब्रोकर थे उन्होंने किस तरीके से इस लूप होल का फायदा उठाया। तो दोस्तों फॉर एग्जांपल हम मान लेते हैं कि दो बैंक हैं, यानी कि यहाँ पर एक बैंक है हमारा जो बेसिकली देखिएगा यहाँ पर बाय करना चाहता है किसी गवर्नमेंट सिक्योरिटी को और दूसरा है दोस्तों जो कि उसको सेल करना चाहता है। तो दोस्तों ऐसा होता क्यों था? देखिए दोस्तों अक्सर बैंक्स को एक मजबूरी होती है, उनको हमेशा पैसे की रिक्वायरमेंट होती है। तो अब यहां पर दोस्तों ये कैसे पता चले कि किसी बैंक को देखिए दोस्तों यहां पर पैसे की रिक्वायरमेंट है और दूसरे बैंक को देखिएगा यहां पर सिक्योरिटीज खरीदनी है। तो ये सब चीजें अक्सर पता होती थी ब्रोकर्स को। तो वो जो ब्रोकर्स होते थे वो यहां पर देखिएगा क्लाइंट लेकर आते थे, यानी कि कोई बैंक है वो किसी ब्रोकर को बताएगा कि भाई हमको यहां पर पैसे की जरूरत है, हमको पैसा उठाना है, तो हमके लिए कोई बैंक ढूंढ दो। तो उसी तरीके से ब्रोकर जो है वो यहां पर देखिए दोस्तों इनसे जो यहां पर ये जो बैंक है जो अपनी सिक्योरिटी जो है बेचना चाहता है वो एक बीआर इशू कर देता था ब्रोकर को। और यहां पर देखिए दोस्तों जो दूसरा बैंक है वो एक बैंक ढूंढता था इतने समय में जो यहां पर फंड दे सकता हो। फॉर एग्जांपल हम मान लेते हैं कि इस बैंक को 200 करोड़ की जरूरत है तो वो अपना बीआर यहां पर इशू कर देगा इस ब्रोकर को, जो ब्रोकर के पास पहुंच जाएगा। उसी तरीके से जो बैंक है देखिए दोस्तों जिसको सिक्योरिटीज खरीदनी है, और ये सिक्योरिटीज क्यों खरीदना चाहता है दोस्तों, इसलिए क्योंकि इसको इंटरेस्ट मिलेगा। ये जो सेलर है बैंक जो अपनी सिक्योरिटीज बेच रहा है, तो ये जो बायर है इसको इंटरेस्ट मिलेगा, इसलिए देखिएगा दोस्तों ये इस ब्रोकर के अकाउंट में सीधे ब्रोकर के अकाउंट में अपने फंड ट्रांसफर कर देता है। तो दोस्तों आप खुद समझ सकते हैं कि कितना बड़ा लूप होल है। यहां पर जो पैसा है जो कि देखिए एक आम आदमी का पैसा वो एक ब्रोकर के अकाउंट में जा रहा है, और यहां पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि ये जो बीआर है इस बैंक से देखिएगा बीआर भी ले ले रहा है और यहां पर उसका फंड भी ले ले रहा है, और इस फंड को लेने के बाद दोस्तों वो शेयर मार्केट के अंदर इन्वेस्ट कर रहा है और Stock के प्राइस को मैनिपुलेट कर रहा है, जैसे कि हमने एसीसी में देखा। दोस्तों तीन सौ रुपए का शेयर किस तरीके से तीन हजार का हो गया, ये चीज आपको जानने के लिए मिलेगी इस पूरी वेब सीरीज में। तो ये सारी चीजें जो आपको यहां जरूर जाननी चाहिए। तो दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं कि अभी तक तो ये जो स्कैम था वो सिर्फ इतना ही था कि देखिए यहां पर दो बैंकों को डील कर रहा था harshad mehta, लेकिन दोस्तों यहां पर मैं आपको एक चीज बताना चाहूंगा कि harshad mehta अकेला नहीं था जो ये काम करता था, ये पूरा का पूरा मार्केट कर रहा था और तकरीबन 1985 से ये काम चल रहा था। तो यहां पर जो ये बताया जाता है कि ये SCam 5000 करोड़ का, एक्चुअल में दोस्तों ये पूरा 16,000 करोड़ का स्कैम था उस जमाने में, जो आज की तारीख में तकरीबन 1 लाख करोड़ के लगभग है। तो आप यहां पे देख सकते हैं कि जो ये काम चल रहा था वो किस तरीके से होता था।
उसी तरीके से अगर हम आगे चल के देखेंगे तो आप थोड़ा सा और एक्सप्लेन आपको समझ में आएगा। तो दोस्तों यहाँ पर देखिएगा ये जो ब्रोकर था, आगे चल के देखिए दोस्तों इन्होंने सिर्फ यही नहीं किया, इन्होंने क्या करा, किसी बैंक को पकड़ा जिसके पास सिक्योरिटीज भी नहीं थी, लेकिन कोई बैंक देखिए दोस्तों यहाँ पर 200 करोड़ की सिक्योरिटीज खरीदना चाहता था। तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर क्या करा गया harshad mehta के थ्रू, उसने कुछ बैंक से साठगांठ करी और उनसे कहा कि आप फेक बीआर यहाँ पर इशू कर दीजिए। और यहाँ पर देखिए दोस्तों इन्हीं से इन्होंने काम करना शुरू कर दिया, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर सिर्फ कोई फिजिकली ट्रांजैक्शन होता ही नहीं था सिक्योरिटीज का, यहाँ पर बीआर दे दिया जाता था जो कि अपनी सिक्योरिटीज खरीदना चाहता है जो बैंक, क्योंकि उसको आगे चल के इंटरेस्ट मिलेगा, इंटरेस्ट के लालच में देखिएगा वो बैंक यहाँ पर देखिए अपने फंड्स जो थे वो ब्रोकर को दे देता था, ब्रोकर वो पैसा देखिएगा मार्केट में डालता था, मार्केट से प्रॉफिट कमाकर वो देखिएगा सीधे तौर पर ये जो फेक बीआर इशू कर रहे थे उनको कुछ पैसा खिलाता था उन ऑफिशियल्स को, और साथ ही देखिएगा जो बैंक यहाँ पर सिक्योरिटीज खरीदना चाहता था उसको उसका पैसा और उसकी इंटरेस्ट वापस कर देता था। तो अब आप खुद समझ सकते हैं यहाँ पर किस तरीके का स्कैम चल रहा था। तो इस तरीके की चीजें दोस्तों हमने होती हुई देखी। साथ ही देखिए harshad mehta दोस्तों यही नहीं रुका, इसको फंड्स की इतनी भूख थी कि इसने पीएसयू सेक्टर का भी जो फंड था उसको भी देखेगा किस तरीके से यहां पर डाइवर्जन किया, उसके पैसे को देखेगा पीएमएस स्कीम के अंदर लगवाया यहां पर एनबीएफसीज में। और दोस्तों यहां पर हम देख सकते हैं कि इस पैसे का यूज करके आगे चल के उसने आगे भी Stock Market में कई सारे स्टॉक्स के प्राइस को मैनिपुलेट किया है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं ओएनजीसी के फंड्स का इस्तेमाल किया, साथ ही देखिएगा दोस्तों यही नहीं रुका, कोल इंडिया का भी इस्तेमाल किया और दोस्तों आगे दूसरे पीएसयूज भी यहां पर यूज करे गए हैं। आगे चल के दोस्तों यहां पर हुआ क्या, वही जो दोस्तों हमेशा होता है। देखिए फ-, यहां पर स्कैम कुछ भी हो कभी ना कभी तो वो सामने आते ही हैं। आगे ये स्कैम सबके सामने आ गया। चूंकि देखिए दोस्तों जब मार्केट नीचे गिरा तो हमने देखा कि harshad mehta किसी भी बैंक को पे सही समय पे नहीं करा कर सका और आगे चल के दोस्तों वो पकड़ा गया, केसेस हुए। यहाँ पर आप देख सकते हैं राम जेठमलानी के साथ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस इन्होंने करी harshad mehta ने, और वहां पर दोस्तों इन्होंने एलिगेशंस लगाए कि जो, अ, उस समय के करंट पीएम थे, यानी कि देखिए दोस्तों, अ, पीवी नरसिम्हा राव, उनके ऊपर देखिएगा दोस्तों एलिगेशंस लगाए गए इनकी तरफ से कि उन्होंने 1 करोड़ रुपया इनसे लिया है। तो बेसिकली दोस्तों हमने स्टार्टिंग में देखा था कि harshad mehta जो थे उनको जेल में भी जाना पड़ता है और काफ़ी ज़्यादा बुरी हालात से इनको गुजरना पड़ता है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर आपको इस चीज़ को समझना होगा कि इनको आगे चल के देखिएगा दोस्तों जेल भी हुई और आगे चल के इनकी डेथ भी हो गई जेल के अंदर ही। क्योंकि यहाँ पर दोस्तों आपको इस चीज़ को समझना चाहिए कि आप फ्रॉड मैनिपुलेट कुछ भी कर लीजिए, लेकिन दोस्तों आपका स्कैम कभी ना कभी Stock Market में पकड़ा जाएगा। फॉर एग्जाम्पल अगर हम करंट सिचुएशंस को भी देखें तो दोस्तों यहाँ पर दीवान हाउसिंग फाइनेंस हो, उनकी हो दोस्तों, वहां पर जो स्कैम था उसको बहुत पहले से बताया जा रहा था मीडिया में वो आ चुका था, लेकिन दोस्तों वहाँ पर काम होते होते धीरे धीरे जब Stock का प्राइस टूटा, धीरे धीरे सारी चीज़ें सामने आई, तो दोस्तों ये जितनी भी चीज़ें होती हैं वो कभी ना कभी पकड़ में आती हैं। फॉर एग्जांपल अगर हम यस बैंक को भी ले लें तो वहाँ पर भी सिचुएशन वही है दोस्तों, वो स्कैम कुछ भी हो, किसी भी तरीके से आपने किया हो, वन डे आप पकड़े जाते हो, यहाँ पर सीबीआई आपसे पूछताछ करेगी, ईडी आपसे पूछताछ करेगी। वही सब चीज़ें harshad mehta से भी हुई और अभी करंटली हम देख रहे हैं राणा कपूर के साथ भी हो रही है। तो दोस्तों आप स्कैम करके बहुत पैसा बना सकते हो, लेकिन आप एंड में जब फंसोगे दोस्तों तो वो काफ़ी बुरा समय होता है। और आप देखते हैं कि यहाँ पर harshad mehta उससे बाहर निकल ही नहीं पाते और 47 की एज में यहाँ पर उनकी जेल के अंदर मृत्यु हो जाती है। तो ये सारी चीज़ें आपको इस वेब सीरीज में जानने के लिए मिलेंगी। अगर आप टर्म्स के बिहाफ पर एक Stock Market में के लर्नर हैं, बिगनर हैं, तो आपको डेफिनेटली ये वेब सीरीज ज़रूर देखनी चाहिए और वाकई में काफ़ी इंटरेस्टिंग है और स्टेप बाय स्टेप आप सारी चीज़ों को समझ सकते हैं। और देखिए दोस्तों इसका सबसे बड़ा एक करंट आप देख सकते हैं, काफ़ी सारे स्टॉक्स को अभी भी प्रमोटर्स के द्वारा मैनिपुलेट किया जाता है, ऑपरेटर के द्वारा मैनिपुलेट किया जाता है। तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ समझने का मौका मिलेगा इस वेब सीरीज़ को देखने के बाद। तो दोस्तों अपने आप में आपको ज़रूर देखनी चाहिए और बेहद शानदार और बढ़िया वेब सीरीज़ है। तो चलिए दोस्तों इसी के साथ मैं वीडियो को यहीं पे खत्म करता हूँ। आपसे मिलूंगा अपनी अगली वीडियो में। चैनल पे नए तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन उसे प्रेस कर दीजिए, आपको अगली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। वीडियो में कुछ भी इन्फॉर्मेटिव अच्छा लाइक कर दीजिए और फ्रेंड का ऑप्शन मत भूलिएगा। चलिए थैंक यू।